आप सभी साथियों का हमारे चैनल Fitter Fighter में बहुत बहुत स्वागत है। आप लोगों को मालूम है कि bhel bhopal apprentice का कल पेपर है 15 जनवरी को। मैंने जो टैगलाइन बनाई है, कल 15 जनवरी को apprentice का पेपर है, तो मैंने जो पीडीएफ फाइल दी थी उनसे आप लोगों ने पढ़ लिया होगा, पर मैंने भी कुछ क्वेश्चन उन्हीं पीडीएफ फाइल से छांटे हुए हैं। तो जो क्वेश्चन छांटे हैं वो पूरे किताब के छांटे हुए प्रश्न हैं, तो उन प्रश्नों को आप एक एक बार देख लीजिए ताकि कल का पेपर आपका बहुत अच्छा हो और आप ज़रूर भोपाल बीएचएल के apprentice में सेलेक्ट हों। तो हम शुरू करते हैं पेपर को सॉल्व करने के लिए कौन-कौन से हमें क्वेश्चन पढ़ने हैं। और यदि आप नए हो चैनल को तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि हम आईटीआई रिलेटेड जो भी जानकारियाँ होती हैं वो अपने चैनल पर अपलोड करते रहते हैं। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें एवं शेयर ज़रूर करें ताकि हमारा चैनल आगे ग्रोथ करे और अच्छे-अच्छे क्वेश्चन, अच्छी-अच्छी जानकारियाँ जो है आप लोगों को मिल सकें। तो देखिए, हमने पहले भी कई बार बताया है कि सिंबल से रिलेटेड या प्राथमिक चिकित्सा से रिलेटेड क्वेश्चन इसमें आएंगे। तो देखिए, पहला क्वेश्चन इसमें जो दिख रहा है हम आपको दिखा दें। देखिए, ये क्वेश्चन आप लोगों को दिख रहा है, इस टाइप के क्वेश्चन उसमें आएंगे एग्जाम में। व्यक्तिगत सुरक्षा, जैसे इसमें लिखा हुआ है व्यक्तिगत सुरक्षा कौन सी है, यानी जो हमारी which one is the personal safety, यानी पर्सनल सेफ्टी क्या होती है, व्यक्तिगत सुरक्षा क्या होती है। तो व्यक्तिगत सुरक्षा वो होती है कि हमें इसमें क्या काम करना है, तो इसमें हमें क्या काम ये करना है कि अपने काम पर ध्यान देना है, कंसर्न ऑन your work, यानी अपने काम पर ध्यान दें। तो इसमें जो बी आंसर करेक्ट आंसर होगा। हम और भी आपको नेक्स्ट आपको ऐसे ही क्वेश्चन और बता देते हैं। देखिए इसमें, इसमें ये सिंबल से रिलेटेड क्वेश्चन है, आप लोगों को दिख रहा होगा 2 नंबर पे क्वेश्चन। तो ये भी मैं कई बार बता चुका हूँ कि ये सिंबल किस लिए होता है। तो ये सिंबल जो होता है स्टॉप के लिए होता है। अब स्टॉप के लिए आप कैसे समझोगे, मैं आपको इसकी ट्रिक बता देता हूँ स्टॉप की। जैसे आप गाड़ी से इधर से ऐसे जा रहे हैं, ये रोड है मान लीजिए, अब गाड़ी से आप इधर से ऐसे सीधे जा रहे हो तो स्टॉप आगे जाके रोड बंद है। जब आगे रोड बंद है तो आप कहाँ जाओगे आगे, यानी कि आगे इधर स्टॉप है। तो ये सिंबल आप ध्यान रखेंगे क्योंकि झांसी बीएचएल में इसी टाइप के क्वेश्चन आए थे और मैं कई बार आपको पुराने वीडियो में भी बता चुका हूँ। ये जो क्वेश्चन है तीसरे नंबर वाला क्वेश्चन, ये इस टाइप के क्वेश्चन भी आते हैं एग्जाम में। देखिए इसमें लिखा हुआ है कि ज्वलनशील लिक्विडेबल ठोस को वर्गीकृत किया जाता है, यानी ज्वलनशील जो लिक्विड होता है वो किस आग में आता है, तो वो क्लास बी फायर में आता है। अब इधर एक बात ये उत्पन्न हो जाती है कि चारों फायरें, फायर जो होती हैं वो चारों आ सकती है, तो मैं आपको चारों फायर इधर साइड में बता देता हूँ, तो उनको आप याद कर लेना पूरी। देखिए ये एक ए फायर होती है, एक बी फायर होती है, एक सी फायर होती है, एक डी फायर होती है। तो ये जो होती है लकड़ी कोयला वाली होती है, इसको आप याद कर लीजिए बिल्कुल। लकड़ी कोयला वाली जो फायर होती है वो ये फायर होती है।
और बी वाली जो होती है वो लिक्विड की होती है, तरल पदार्थ की आग होती है, जैसे तेल वगैरह की तरल, जैसे तेल वगैरह रहता है तो उसके लिए बी होती है। और सी फायर जो होती है वो गैस के लिए होती है, क्योंकि इस चारों कोड वर्ड में से कोई भी आ सकता है। जैसे पहला कोड वर्ड ए है, फिर बी है, फिर सी है और फिर डी है। जो डी में जो आती है ये इलेक्ट्रिक फायर आती है। जो इलेक्ट्रिक फायर होती है, जैसे बिजली की तारों में जो आग लगती है या मेटल में कोई आग लगती है, यानी धातु में जो आग लगती है, मेटल फायर वो डी में आती है। तो ये चारों फायर का आप याद रखिए। एक ए फायर है, मैंने बता दी लकड़ी वाली है, बी फायर है जो तरल पदार्थ तेल वाली, जैसे मिट्टी का तेल है या डीजल है, पेट्रोल है, इस तेल में। सी वाली जो होती है गैस होती है, जैसे एलपीजी गैस या एसिटिलीन गैस वाली। और डी वाली जो होती है धातु वाली होती है और इलेक्ट्रिक वाली होती है। तो ये चारों को आप याद रखना, क्योंकि चारों में से कोई भी आ सकता है। अब हमने ये बता दिया, और और बता देते देखिए इसमें चौथा नंबर क्वेश्चन जो है तत्काल जीवन रक्षक प्रक्रिया, इसमें लिखा हुआ है तत्काल जीवन रक्षक प्रक्रिया कौन सी होती है। तो तत्काल जीवन रक्षक प्रक्रिया प्राथमिक चिकित्सा होती है, यानी जब कोई व्यक्ति का कोई मान लीजिए एक्सीडेंट हो जाता है तो उसको फर्स्ट एड दी जाती है, जैसे खून बह रहा हो तो पट्टी बाँध देंगे, अगर कहीं पे उसका पैर वैर फंसा हुआ है तो उसको निकाल देंगे, तो ये प्राथमिक चिकित्सा के अंतर्गत आता है। इसके बाद मैं और भी सिंबॉलिक बताऊंगा, इसमें सिंबल ज़रूर आएंगे तो आप ध्यान करें, सिंबल पर विशेष तौर से काफ़ी फोकस करेंगे। देखिए ये सिंबल मैं अपने चैनल के माध्यम से कई बार बता चुका हूँ कि नीचे जो पहिए लगे हुए हैं, देखिए ट्रेन में जो पहिए लगे हुए हैं, इस पहिए पे गार्ड नहीं है, गार्ड मतलब इसे कवर होता है। तो ये जब हम कवर लगाएंगे नहीं तो हम पहिए दिखाई देंगे हमें आंखों से, यदि इसके ऊपर कवर लगा दिया जाएगा तो ये पहिए हमें दिखाई नहीं देंगे, यानी इस पर कवर नहीं लगा हुआ है, और जहाँ पर कवर ना लगा हो उसे बोलते हैं अनगार्डेड। अनगार्डेड कभी भी देखना तुमने, जब साइकिल में जो हमारा पहिया होता है उसमें एक ऊपर से कवर लगा होता है उसे हम गार्ड कहते हैं, और यदि साइकिल के पहिए में यदि कवर ना लगा हो चद्दर का तो उसे हम बोलते हैं जिसमें गार्ड ना लगा हो तो अनगार्डेड। तो इसका जो आंसर होगा इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर होगा सी अनगार्डेड। तो ये सिंबल से रिलेटेड क्वेश्चन उसमें आएंगे। मैंने आप दोनों लोग जो भी लोग थे या जो भी मेरे से बात कर रहे थे ऑनलाइन या कमेंट में, तो मैंने बता दिया था कि ये दो पीडीएफ फाइल हैं, इसी पीडीएफ फाइल में क्वेश्चन आएगा, उसी पीडीएफ फाइल को आप अच्छे से पढ़ लीजिए, जैसे इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे उसमें। लकड़ी की अग्नि, कागज़, कपड़े, तो लकड़ी की आग अभी अभी मैंने बता दी है, क्लास बी फायर होती है। इसके बाद ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि किस आग को बुझाने के लिए किसका उपयोग करते हैं, तो मैं अभी इसका बताता हूँ। देखिए इसमें ये लिखा हुआ कार्बन टेट्राक्लोराइड, ये लिखा हुआ है, इसको कार्बन टेट्राक्लोराइड को हम सीटीसी कहते हैं। और ये, ये जो ब्रोमोक्लोराइड फ्लोरोमीथेन लिखा है इसे हम बीसीएफ कहते हैं, बीसीएफ। तो ये दोनों एक्सटिंग्विशर हमारी क्लास डी फायर को बुझाते हैं, जो हमारी क्लास डी फायर होती है उसको बुझाते हैं। तो क्लास डी वाली फायर जो होती है उसे हम हेलन एक्सटिंग्विशर कहते हैं, हेलन। तो ये हेलन शब्द को ध्यान रखेंगे आप। तो ये हेलन से रिलेटेड देखिए सीटीसी भी है, बी सी एफ भी है और क्लास डी भी है और हेलन भी है। तो ये चारों शब्दों को ध्यान रखिए आप। सी टी सी भी ध्यान रखिए, बी सी एफ भी ध्यान रखिए, क्लास डी भी ध्यान रखिए और हेलन भी ध्यान रखिए। ये सारी चीज़ ध्यान रखिए आप चारों। अब मैं इसके लिए एक बात बता देता हूँ कि देखिए, अभी तो मैंने आगे बताई थी कि आगे चार प्रकार की होती हैं, पर इनको बुझाने के लिए भी हम अलग-अलग एक्सटिंग्विशर का उपयोग करते हैं, वो लिख देता हूँ। जैसे ये क्लास ए फायर है, क्लास बी फायर है, क्लास डी फायर है, क्लास सी और क्लास डी। ये, ये हमारी लकड़ी वाली हो गई पहले नंबर वाली, दूसरी वाली ऑयल वाली हो गई, तीसरी वाली गैस वाली हो गई, चौथी वाली जो हो गई ये, ये हो गई लाइट वाली, करंट वाली। अब इनको बुझाने के लिए किस एक्सटिंग्विशर का प्रयोग करते हैं, जो लाल रंग का एक एक्सटिंग्विशर होता है, आप लोगों ने देखा होगा हॉस्पिटल में टंगा रहता है रेड रंग का। तो जो एक को बुझाने के लिए होता है ये कार्बोनेशियस एक्सटिंग्विशर होता है। इस एक्सटिंग्विशर का नाम है कार्बोनेशियस, कार्बोनेशियस एक्सटिंग्विशर, उसका नाम होता है कार्बोनेशियस। बी के लिए होता है फोम टाइप, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। फोम टाइप, इसमें झाग भरी होती है बी टाइप एक्सटिंग्विशर में। सी टाइप जो होती है गैस फायर, इसके लिए हम C O two, C O two extinguisher का प्रयोग या ड्राई केमिकल एक्सटिंग्विशर का प्रयोग करते हैं, सी ओ टू या ड्राई केमिकल। और जो लास्ट वाली डी टाइप की फायर होती है, इसके लिए हम सी टी सी, अभी अभी मैंने बताया था C T C, B C F या Halon extinguisher, Halon, Halon extinguisher का उपयोग करते हैं। तो ये चारों मैंने एक्सटिंग्विशर बता दिए, चारों आग बता दी। तो आप लोग यदि इन क्वेश्चन को पढ़ के जाओगे तो आप हंड्रेड परसेंट सेलेक्ट हो जाओगे। इनको आपको बिल्कुल फोकस करिए, ध्यान करिए, तीन तीन चार चार बार इनको पढ़िए आप। अब हम आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन ज़्यादा मोस्ट नहीं है, इसको हम हटा देते हैं। इसका ये क्वेश्चन मोस्ट है, जो क्वेश्चन आपके सामने है, घायल व्यक्ति के रक्त स्राव को, यानी किसी व्यक्ति का खून निकल रहा है तो हम पट्टी बांधेंगे उस पर। पट्टी बांधने से रुकेगा, ना कि मरहम लगाने से। मरहम तो तब लगाई जाती है जब उसमें खून ना बह रहा हो, तो पट्टी बांधेंगे इसको हम। इसके बाद अगला ये सिंबल देखिए, ये सिंबल आ गया। ये सिंबल आपने हाईवे वगैरह पे देखा होगा, बहुत जगह पे देखा होगा, इस तरीके से रहता है। इसमें ऐसी ऐसी पट्टियाँ बनी रहती, ऐसी ऐसी पट्टियाँ बनी रहती हैं, इस पट्टियों से आदमी इधर से निकल सकता है। इसे हम जेब्रा क्रॉसिंग कहते हैं। तो ये निकलने के लिए बना हुआ है, पैदल चलने वाला मार्ग है ये। यानी अगर यहाँ ऐसी पट्टियाँ बनी हुई हैं, आप इधर से इधर रोड को क्रॉस कर सकते हो, इसे जेब्रा क्रॉसिंग कहा जाता है। तो इसमें देख लेते हैं पैदल चलने का मार्ग, इसमें डी ऑप्शन दिया है पैदल चलने का मार्ग, तो इसका आंसर हो जाएगा पैदल चलने वाला मार्ग। तो ऐसे ही आपको मोस्ट मोस्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन जो आया ग्यारह नंबर का, ये भी क्वेश्चन आने का चांस है। उसमें आग लगने के तीन कारक कौन कौन से होते हैं? आग लगने के मैं बता देता हूँ, ताप प्लस ईंधन प्लस ऑक्सीजन ओ टू, ये तीन चीज़ों से आग लगती है। अगर इन तीन चीज़ में से कोई भी एक चीज़ तुम हटा दोगे तो आग नहीं लगेगी। ताप चाहिए, ईंधन माने लकड़ियाँ भी चाहिए, ऑक्सीजन मतलब हमें वायु भी चाहिए। तो ये तीन चीज़ वाला ऑप्शन हम देख लेते हैं, ताप, ईंधन और ऑक्सीजन। तो देखिए ईंधन पहले ऑप्शन में दिया है, पहली ऑप्शन में दिया है पहली ऑप्शन में दिया गया है, देखिए ईंधन, ऊष्मा और ऑक्सीजन। ऊष्मा लिखा है था, ताप नहीं लिखा है, तो ऊष्मा जो होती है वही ताप का ही एक रूप होती है, तो उससे हम लगा सकते हैं। इसके बाद गोल्डन आवर्स क्या होता है, तो गोल्डन आवर्स जो होता है, गोल्डन आवर्स ये होता है जब दुर्घटना हो जाती है, तो जैसे दुर्घटना हुई मान लीजिए नौ बजे किसी की दुर्घटना, क्योंकि फैक्ट्री लाइन में एक ना एक दुर्घटना होती रहती है, तो नौ बजे से नौ बजे कोई दुर्घटना हुई तो नौ से साढ़े नौ बजे का टाइम जो होता है उस व्यक्ति के लिए एक स्वर्णिम सम, स्वर्णिम समय माना जाता है, गोल्डन आवर्स माना जाता है। सोन सोने की संज्ञा इसलिए दी गई है क्योंकि यदि वो नौ से साढ़े नौ तक सही रहेगा, यानी उसके शरीर में कोई अदर एक्टिविटी नहीं होगी, वो बेहोश नहीं होगा, तो उसके आगे लाइफ के बचने के चांस रहते हैं। यदि नौ से साढ़े नौ, नौ बजे दुर्घटना हुई और साढ़े नौ तक यदि उसकी शरीर में कोई एक्टिविटी हुई, या नाक से खून आया, या कान से खून आया, या वो बेहोश हो रहा है, या, या कोई उसको चक्कर आ रहा है, तो उसको कुछ हम ऐसे समझेंगे कि भाई इसको या तो आगे हॉस्पिटल में, बड़े हॉस्पिटल में भेजा जाए और उसको थोड़ा सा एक्टिव, एक्टिव पेशेंट के रूप में देखा जाएगा। यदि आधे घंटे में वो नॉर्मली रहता है तो उसमें कोई फिर यानी हमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, तो ये गोल्डन आवर्स होता है। इसके बाद और भी मैं आपको बताऊंगा कलर कोड वगैरह। देखिए ये सिंबल भी आ गया और, और भी होंगे। देखिए एक क्वेश्चन है, कार्य स्थल पर ये लिखा है, कार्य स्थल पर दुर्घटना से बचने का पहला कदम क्या होता है? जब कोई कार्यस्थल होता है तो दुर्घटना से बचने का सबसे सही उपाय होता है ये कि हम सुरक्षा सावधानियों का पालन करें। सुरक्षा सावधानियां जो होती हैं, जो सेफ्टी रूल्स होते हैं, उनकी सुरक्षा सावधानियों का हमें पालन करना चाहिए, ताकि जैसे हेलमेट लगाएं, सुरक्षा सावधानियों का पालन करें, सही सेफ्टी रूल्स को पालन करेंगे तो दुर्घटना नहीं होगी। इसके बाद ये सिंबल है, ये सिंबल जो होता है ये, ये सिंबल रास्ता देने के लिए होता है। रास्ता देने के लिए जिस इस तरीके का अगर कहीं सिंबल बना मिल जाए ऑक्टागोनल अष्टभुज, तो ये रास्ता देता है, यानी आप उस रास्ते से आगे जा सकते हो। तो ये गिव वे या रास्ता देने के लिए होता है। अब मैं एक क्वेश्चन पे इसलिए फोकस ज़्यादा कर रहा हूँ क्योंकि बी एच ई एल झांसी का जो अप्रेंटिस का भी पेपर हुआ था, बी एच ई एल झांसी का, तो झांसी के पेपर में यही क्वेश्चन आए थे, इसलिए मैं बार बार आपको कह रहा हूँ। और यदि आप लोगों ने यही क्वेश्चन सीख लिए तो हंड्रेड परसेंट आप सेलेक्ट होंगे बिल्कुल। और यदि आप इन क्वेश्चन को पढ़ के सेलेक्ट हों तो एक बार हमें व्हाट्सएप पर मैसेज ज़रूर करना कि भाई हमें समझ में आया, भैया आपने हमारी हेल्प की, अच्छी की, तो हमारा व्हाट्सएप नंबर है जिस पे आप हमें व्हाट्सएप करेंगे, फ़ोन नहीं लगाएंगे, बताएंगे कि हमारा पेपर कैसा रहा। Nine one nine eight three two three six eight six, इस नंबर पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। व्हाट्सएप आपको पेपर जैसे ही ख़त्म हो, पेपर ख़त्म होने के बाद हमें व्हाट्सएप करना है कि उसमें क्वेश्चन हमें फंसे या नहीं फंसे, आपने भैया जैसा बताया था वैसा ही आया या नहीं आया, ये आपका बताने का आपका अधिकार है। आप हमें व्हाट्सएप करेंगे तो हमें भी अच्छा लगेगा। अब देखिए बेपा बेकार कागज़ के लिए, इसमें अगला क्वेश्चन है बेकार कागज़ के लिए। ये बेकार कागज़ है, उसको कागज़ को हम कहाँ फेंकेंगे, कौन से रंग के डिब्बे में फेंकेंगे? तो आपको मालूम है जो कागज़ होता है उसमें हम लिखते किससे हैं, उसमें हम लिखते हैं नीले रंग के पेन से, नीले रंग के पेन से। किससे लिखते हैं? नीले रंग के पेन से लिखते हैं। तो नीले रंग के डस्टबिन का उपयोग किया जाएगा। इसकी मैंने आपको ट्रिक बता दी, पेपर पर नीले रंग के पेन से लिखते हैं। इसके बाद रोड साइन आ गई, ये, ये रोड साइन तो आप सभी जानते हैं। ये देखिए रोड साइन, देखिए ये, ये रेक्टेंगुलर बना, ये रेक्टेंगुलर बना, ये स्क्वायर बना, तो ये इन्फॉर्मेशन साइन होते हैं, तो ये इन्फॉर्मेशन डी आंसर होगा इसका। तो ये ऐसी पीडीएफ मैं आप लोगों को अवेलेबल करा चुका हूँ, तो यही क्वेश्चन सब रिवीजन कर लो। मैं जितने क्वेश्चन मेरे मैं करता हूँ वो तो खैर पढ़ना ही है। तो ये अगला क्वेश्चन हमारा आता है, ये क्वेश्चन तो मैं अभी पहले ही बता चुका हूँ, तरल आग। तो तरल आग अभी बता चुका हूँ मैं, जो तेल होता है या ऑयल होता है उसमें तरल आग होती है, तो तरल आग के लिए हम फोम टाइप एक्सटिंग्विशर का उपयोग करते हैं। इसके बाद इसमें मैं कुछ चैप्टर आपको बता देता हूँ जिससे आपको पढ़ के जाना है। इसमें मैं क्वेश्चन तो करा ही रहा हूँ, फिर खैर मैं बता देता हूँ, आपके पास थ्योरी की बुक होगी। तो इसमें थ्योरी की बुक में आपको पहला वाला चैप्टर पढ़ना है, फर्स्ट चैप्टर पढ़ना है सेफ्टी का, सेफ्टी के पूरे क्वेश्चन आपको पढ़ के जाना है। दूसरे नंबर पे आपको फाइल के क्वेश्चन पढ़ के जाना है, फाइल। तीसरे नंबर पे आपको हैमर के क्वेश्चन पढ़ के जाना है, हैमर। चौथे नंबर पे आपको ड्रिल के क्वेश्चन पढ़ के जाना है, ड्रिल। ठीक है, और भी मैं और बताता हूँ, ड्रिल हो गया और बता रहा हूँ। ड्रिल के बाद आपको इसमें पढ़ के जाना है फाइव एस एक सिस्टम होता है सेफ्टी वाला। इसके बाद इसमें आग को पढ़ के जाना आपको, आग के। इसके बाद आपको एक्सटिंग्विशर के पढ़ के जाना है, एक्सटिंग्विशर जो अग्निशमन यंत्र होता है, एक्सटिंग्विशर पढ़ के जाना। इसके बाद मैं और बता रहा हूँ आपको, थोड़ा प्लेन पेज निकाल के और बता रहा हूँ। देखिए ये इतने हो गए, ये मिटा देता हूँ मैं। देखिए एक्सटिंग्विशर के पढ़ के जाना। इसके बाद आपको ग्राइंडर के क्वेश्चन पढ़ के जाना, ग्राइंडर के। ग्राइंडर के पढ़ने के बाद आपको बेयरिंग के क्वेश्चन पढ़ना है, बेयरिंग। बेयरिंग के बाद आपको पुली के क्वेश्चन पढ़ना है। एक एक ऑप्शनल क्वेश्चन पढ़िए बस आप पुली के। इसके बाद इसमें आपको पढ़ना है, इसमें से रीमर, रीमर, टेप, डाई, जितने भी कटिंग टूल हैं इनके क्वेश्चन आपको पढ़ना है। तो इसी से क्वेश्चन एक एक करके आएंगे, कोई इसमें बहुत बड़ा वो नहीं रहता है, इसमें सिंपली क्वेश्चन आएंगे, बस आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होनी चाहिए, कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट क्लियर होने वाले क्वेश्चन आएगा। अब इसमें एक क्वेश्चन देखिए, इसमें दिया गया है, ये क्वेश्चन मैं पढ़ के आपको सिखाता हूँ। एक फर्स्ट एड जो होता है, फर्स्ट एड में एक ए बी सी सिस्टम होता है। ए बी सी सिस्टम जो होता है इसमें तीन होता है, एक होता है एयरवे, एयरवे ए से होता है एयरवे, और बी से होता है ब्रीथिंग, ब्रीथिंग का मतलब होता है सांस लेना, ब्रीथिंग, और सी से होता है सर्कुलेशन, सर्कुलेशन। तो इसका फुल फॉर्म आप ध्यान रखना, ए बी सी में ए का क्या मतलब है, ए का मतलब एयरवे, एयरवे मतलब हवा का रास्ता, मुंह से हवा जाती है तो मुंह एक हमारा हवा का रास्ता है, मुंह, तो एयरवे। ब्रीथिंग मतलब होता है जो हमारी सांस की जो श्वसन क्रिया होती है उसे ब्रीथिंग कहते हैं। और सी से होता है सर्कुलेशन, सर्कुलेशन मतलब ब्लड हमारे सारे शरीर में पहुंचता है तो सी से सर्कुलेशन। तो ये तीनों का फुल फॉर्म आप ध्यान रखेंगे। इसके बाद ये हो गया क्वेश्चन अपना, जैविक कंपाउंड, कंपाउंड में मटेरियल को तोड़ने की प्रक्रिया है। तो ये जैविक कंपाउंड तो जो होता है, जैविक कंपाउंड ये हमारा होता है कंपोस्ट खाद होता है, जैविक खाद जिसे कहते हैं। प्लास्टिक का कचरा, इसकी आप ट्रिक बना सकते हो। प्लास्टिक, देखिए प्लास्टिक की जो मीनिंग होती है वो पी से होती है, प्लास्टिक पी से मीनिंग होती है तो पी, पी से पीला, तो इसका आंसर हो जाएगा पीला, पी से प्लास्टिक, पी से पीला, ध्यान रखेंगे आप। इसके बाद और आगे बढ़ते देखिए ये question very very most question है फाइल का, ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट उसमें आएगा आपके एग्जाम में कि फाइल का ये क्या भाग है। तो मैं कई बार अपने पुराने वीडियो में भी बता चुका हूँ। और यदि आपको ऐसे ही एमसीक्यू और देखना है तो हमारे इसी चैनल, हमारे चैनल Fitter Fighter पर, इस चैनल का नाम है, अपने चैनल का नाम है Fitter Fighter, तो Fitter Fighter की प्लेलिस्ट पे जाके बहुत सारे एमसीक्यू पड़े हुए हैं, उसको आप देख लीजिए। हम जनरल से सामान्य से एमसीक्यू हमने बताए हैं, उन सारे एमसीक्यू आप देख लीजिए, उसी में से पूरा पेपर फंस जाएगा। क्योंकि मैंने झांसी बीएचएल का पेपर देखा है और मैंने झांसी बीएचएल के बीएचएल झांसी का जब पेपर हुआ था तब भी मैंने बीएचएल झांसी के पेपर के मैंने एमसीक्यू डाले हुए हैं, तो उन एमसीक्यू को भी आप देख लीजिए किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। तो ये जो होता है, ये इसे हम क्या कहते हैं, इसे जो पोर्शन होता है इसे हम बोलते हैं हील, बीच का भाग होता है। और फाइल का साइज इसे हील पर लिखा जाता है। मान लीजिए रफ फाइल है ये, तो इधर बीच में ही लिखा रहता है रफ, जिससे हम पढ़कर उसको ला सकते हैं स्टोर रूम से। इसके बाद देखिए ये हमें बाईस दिख गई बगल में, ये, ये इस बाईस का नाम क्या होता है, इस बाईस का नाम होता है हैंड बाईस, इसे हम क्या बोलते हैं, हैंड वाइस, ये हैंड वाइस होती है।
इसके बाद और भी मैं आपको काफ़ी छोटी छोटी बातें बताऊंगा। ये ट्राई स्क्वायर का भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक ट्राई स्क्वायर का कहाँ उपयोग किया जाता है? एक ट्राई स्क्वायर का उपयोग किया जाता है का समकोण की जांच करने के लिए। तो इसका फर्स्ट आंसर है 90 डिग्री की जांच करने के लिए। और ये जांच करता है, ये मापता नहीं है, ध्यान रखना, ये जांच करता है, ये माप नहीं करता है। ये जरूर ध्यान रखें, ये 90 डिग्री को मापता नहीं है, जांचता है। इसके बाद देखिए इसमें कौन सा जहरीला होता है इसमें, तो कॉपर सल्फेट जो होता है जहरीला होता है, क्योंकि ये जो होता है ये तेजाब होता है कॉपर सल्फेट, तो ये जहरीला होता है, तो सी आंसर हो जाएगा इसका। इसके बाद हम और भी देखेंगे क्वेश्चन इसमें, ये हो गया। इसके बाद ये क्वेश्चन आ गया, कुछ स्ट्रोकों के बाद एक नया ब्लेड क्यों ढीला हो जाता है कुछ स्ट्रोकों के बाद। तो इनके क्वेश्चन तो आपको रट गए होंगे, कुछ स्ट्रोकों के बाद नया ब्लेड ढीला हो जाती है, इसकी वजह क्या होती है, तो ब्लेड की स्ट्रेचिंग इसकी वजह होती है। हम फटाफट बताते जा रहे हैं अब सारे, ये क्वेश्चन नहीं पढ़ना है आपको, जो जो क्वेश्चन मेन है वो हम बताते जा रहे हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये चीजल का क्वेश्चन है। अभी मैंने एक चीजल छूट गया था, आपके एग्जाम में चीजल भी आएगी। ये चीजल होता है एक चीजल जिसे हम कहते हैं छेनी, चीजल जो होता है उसे बोलते हैं छेनी। तो छेनी का क्वेश्चन भी आएगा। तो कॉर्नर को, कॉर्नर को और जॉइंट को साफ करने के लिए, कॉर्नर को साफ करने के लिए कोई भी कोना होता है, कोने को साफ करने के लिए डायमंड पॉइंट चीजल का उपयोग करते हैं, जो हमारी डायमंड पॉइंट चीजल होती है उसका उपयोग। <clears throat> इसके बाद मैंने <coughs> सॉरी भाइयों, इसके बाद मैंने अभी बोला था कि इसमें एक हैमर का क्वेश्चन भी आएगा। तो हैमर का जहाँ एक्स लिखा हुआ है ये चीक बोला जाता है, इसे चीक कहते हैं। ये चीक होता है इधर, इसे हम चीक कहते हैं। इसके बाद ये हैंडल है, इसके बाद ये आई होल है, आई होल का भी आ सकता है। ये पेन है, ये फेस है, ठीक है। और हैमर का साइज उसके बाहर से लिया जाता है, ये भी क्वेश्चन आ सकता है। और इसका बाहर कहाँ लिखा जाता है, इसके चीक पर लिखा जाता है। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी आएंगे। इसमें जो डिज़ाइन है, ये डिज़ाइन पर भी फोकस करिए, डिज़ाइन भी कई बार एग्जाम में आ चुकी है। देखिए ये डिज़ाइन ऐसी ऐसी बनी हुई है, ये डिज़ाइन किसकी है, ये डिज़ाइन है लकड़ी की, तो ये डिज़ाइन भी आपके एग्जाम में आ सकती है। इसके बाद इसमें, इसमें ये मैकेनिकल प्रॉपर्टी, धातु से रिलेटेड क्वेश्चन भी आएंगे। धातु से रिलेटेड क्वेश्चन, तो धातु से रिलेटेड मैं क्वेश्चन आप लोगों को बता देता हूँ। धातु, धातु से रिलेटेड देखिए इसमें तार बनाने का पूछा गया है, तो तार बनाने का होगा डक्टिलिटी, इसमें डक्टिलिटी। यदि तार की जगह यदि तार ना हो इधर, मैं आपको क्वेश्चन चेंज करके बता देता हूँ। यदि एग्जाम में इधर तार ना हो, इधर सीट हो, सीट हो तो इसका आंसर होगा क्या, मेलेबिलिटी होगा। ये डी आंसर दिया गया, मेलेबिलिटी होगा, ठीक है ना। और यदि टूट रहा हो वो किसी कारण से, अगर चोट लगाने पर वो सीट ना होता, टूट रहा हो, टूट जाता हो, कोई चीज़ टूट जाए जैसे, ये उसे बोलते हैं टूटना, जैसे टूट जाता है, टूटना बोलते हैं, जैसे ये चोट लगाने पर टूट जाए तो उसे बोलते हैं ब्रिटलनेस। उसे क्या बोलते हैं? ब्रिटलनेस। ब्रिटलनेस, ये क्वेश्चन भी ध्यान रखना, ये क्वेश्चन भी आ सकता है, ब्रिटलनेस। और जहाँ पर ब्रिटलनेस ख़त्म करना हो, ब्रिटलनेस को ख़त्म करना हो, वहाँ पर टेम्परिंग करते हैं, टेम्परिंग, ध्यान रखना बिल्कुल। ये क्वेश्चन भी मेटल का क्वेश्चन भी आएगा। हम बढ़ते हैं ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन थोड़ा टफ है लेकिन आप इसको याद कर लीजिए डायरेक्ट। देखिए थिम्बल के एक डिवीजन के स्पिंडल की मूवमेंट कितनी होती है? 0.5 मिलीमीटर होती है। तो इसमें हमें बताना है। अब इसमें देखिए थिम्बल की डिवीजन की स्पिंडल मूव क्या होगा जब, तो थिम्बल के एक डिवीजन, ये 0.5 नहीं बताना है, इसमें हमें थिम्बल के एक खाने का मान बताना है। देखिए इस तरीके से माइक्रोमीटर होता है, तो माइक्रोमीटर में ऐसे थिम्बल होता है, थिम्बल ऐसे ऐसे होता है थिम्बल, तो ये थिम्बल के एक खाने का मान होता है point zero one M M. तो इसका फर्स्ट आंसर होगा, ध्यान रखना ये। तो माइक्रोमीटर का जो लीस्ट काउंट होती है वो भी आप याद कर लीजिए, मैं ही लिख देता हूँ दो तीन क्वेश्चन इकट्ठे। देखिए माइक्रोमीटर जो होता है उसकी लीस्ट काउंट होती है zero point zero one M M, याद करो बिल्कुल। बर्नियर कैलिपर की लीस्ट काउंट होती है zero point zero two M M vernier caliper की। बर्नियर बेवल प्रोटेक्टर की जो होती है वो होती है पाँच मिनट, पाँच मिनट या एक बटे बारह डिग्री, पाँच मिनट या एक बटे बारह डिग्री होती है। तो ये तीन लीस्ट काउंट तो अभी याद कर लीजिए, रट लीजिए बिल्कुल, जो मैंने अभी बताई है। ये रीडिंग पढ़ने के लिए है, यदि रीडिंग पढ़ने के लिए आए तो आप रीडिंग पढ़ के भी बता सकते हो। मैं इसकी रीडिंग पढ़ के बता देता हूँ, थोड़ी ट्रिक बता देता हूँ आपको जल्दी से फटाफट। देखिए इसमें रीडिंग पढ़ते समय में क्या ध्यान देना पड़ता है, देखिए इसमें थोड़ा चित्र नीचे करके मैं जूम करके दिखाता हूँ क्या ध्यान रखना पड़ता है। देखिए चार, चार है ये, तो चार का मतलब हो गया चालीस एम एम, तो इधर तीन रहा होगा तो इधर होगा तीस एम एम, ठीक है। तो तीस के बाद देखिए ये जीरो है, ये पैंतीस पर है, देख रहे होंगे आप, जीरो जो है पैंतीस पर, तो बीच में पैंतीस हो गया जी, तो पैंतीस एम एम तो रीडिंग पूरी हो गई। अब ये बीसवीं लाइन मैच कर रही, तो जब ये बीसवीं लाइन मैच कर रही तो बीस में हम पॉइंट जीरो टू का गुणा करेंगे लीस्ट काउंट का, बर्नियर कैलिपर की लीस्ट काउंट का गुणा करेंगे, तो पैंतीस तो पहले था, पॉइंट फोर जीरो जी हो गया, तो पैंतीस दशमलव चालीस इसका आंसर हो गया, मेन डिवीजन मिला के और सब डिवीजन मिला के, तो ये डी आंसर इसका करेक्ट आंसर होगा, डी आंसर। पैंतीस थे एम एस डी इसके, तो पैंतीस थे एम एम तो ये हो गया था, और बीस थे इसके हमारे बर्नियर डिवीजन, तो बीस में पॉइंट जीरो टू का गुणा करेंगे। अब इन दोनों को आप जोड़ोगे तो पैंतीस दशमलव चालीस इसका आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अपन आगे, ये एक बर्नियर बेवल प्रोटेक्टर की रीडिंग क्या है, तो ये बर्नियर प्रोटेक्टर की हमें रीडिंग पढ़ना है, तो ये रीडिंग तो मैं डायरेक्ट ही आपको बता देता हूँ। देखिए डायरेक्ट बता रहा हूँ तुमको, देखिए ये ये रीडिंग आप पहले गौर से देखिए, ध्यान से देखिए, ये चालीस है, डायरेक्ट बताऊंगा, और ये खाना और है, ये जीरो, तो इकतालीस डिग्री है, तो इकतालीस डिग्री वाला आंसर हमें इसमें लगाना है। तो इकतालीस डिग्री वाला एक ही आंसर है, इसलिए हमें ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और इतने टफ क्वेश्चन आपके apprentice exam में नहीं आएंगे, नौकरी के लिए होते हैं। पहले आप apprentice में सेलेक्ट हो, हो जाइए, इसके बाद मैं नौकरी के लिए सारा कुछ बताऊँगा। ये फीलर गेज, फीलर गेज का क्वेश्चन भी आ सकता है, फीलर गेज का उपयोग, तो फीलर गेज का उपयोग दो पार्टों के बीच का गैप चेक करने के लिए होता है, तो इसका डी आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आप जितने आपके पास बुक्स है उसके नॉर्मल नॉर्मल क्वेश्चन पढ़िए। देखिए ये क्वेश्चन आ गया अगला, ये, ये क्या है, ये, ये फेरुल है। ये फेरुल, फेरुल वो होता है जो लकड़ी के हैंडल के ऊपर एक लोहे की रिंग चढ़ाई जाती है। देखिए लकड़ी के हैंडल के ऊपर लोहे की रिंग चढ़ाई जाती है, ऐसी लोहे की रिंग चढ़ाने से लकड़ी फटती नहीं है, तो इसे हम फेरुल कहते हैं। तो ये फेरुल इसमें दिया, देखिए इसमें दिया गया है फेरुल ऑप्शन में, तो इसका सी आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा फेरुल। इसके बाद इसमें ये क्वेश्चन तो टफ है, क्वेश्चन मैं सरल सरल क्वेश्चन आप लोगों को बता देता हूँ। देखिए ये, ये क्वेश्चन आ सकता है उसमें, क्योंकि ये मार्किंग मीडिया है और अपने बीएचएल के अंदर मार्किंग मीडिया का बहुत ही उपयोग किया जाता है। तो जो मशीन की हुई, मशीन की हुई स्पष्ट सतह होती है उस पर हम प्रशियन ब्लू का उपयोग करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा प्रशियन ब्लू, बी आंसर होगा। इसके बाद और आगे चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये क्या है, ये हमारा बेवल गेज है। तो दो प्रकार के बेवल गेज होते हैं, एक होता है कॉम्बिनेशन बेवल गेज, एक होता है यूनिवर्सल बेवल गेज। तो ये हमारा कॉम्बिनेशन बेवल गेज है, लेकिन इसमें कॉम्बिनेशन बेवल गेज नहीं दिया गया है, कोई बात नहीं। इसके बाद ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि सिलेंड्रिकल जॉब का सेंटर किससे निकाला जाता है। तो सिलेंड्रिकल जॉब का जो सेंटर होता है ये चार पांच विधियों से निकाल सकते हैं, पर इसमें एक ही आंसर है जेनी कैलिपर। तो ये जेनी कैलिपर आंसर लगा देंगे हम, लेकिन इसमें एक सेंटर हेड भी होता है हमारा बेवल प्रोटेक्टर का, इस तरीके से, इस तरीके से सेंटर हेड भी होता है, इससे भी निकल जाएगा कॉम्बिनेशन सेट के सेंटर हेड से। और जेनी कैलिपर आप लोगों ने पढ़ा होगा, एक टांग ऐसी मुड़ी हुई रहती है और एक सीधी रहती है। तो इस तरीके से जेनी कैलिपर का भी ध्यान रखें कि जिसकी एक टांग मुड़ी हुई रहती है और एक सीधी रहती है उसे हम जेनी कैलिपर कहते हैं। इससे हम बर्नियर हाइट गेज से भी निकाल सकते हैं। बर्नियर हाइट गेज किस तरीके से रहता है वो भी मैं बना देता हूँ आप लोगों को। देखिए बर्नियर हाइट गेज ऐसे रहता है, और बर्नियर हाइट गेज में एक ऑफसेट स्क्राइबर का भी प्रयोग करते हैं, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो जब बॉटम से सतह से सटकर मार्किंग करना हो तो हम बर्नियर हाइट गेज का ऑफसेट स्क्राइबर का उपयोग करते हैं। और सरफेस गेज से भी हम इसका सेंटर निकाल सकते हैं। अब सरफेस गेज कैसा होता है वो भी मैं बना देता हूँ। सरफेस गेज होता है ऐसे, इसमें बेंट स्क्राइबर का उपयोग होता है, ये बहुत आता है, इसे हम सरफेस गेज कहते हैं। अब हम बढ़ते हैं आगे। देखिए ये, ये आ गया, ये क्या पार्ट है, पहले तो इसका नाम पता होना चाहिए। ये इस पार्ट का नाम है डिवाइडर, इसका नाम क्या है, डिवाइडर। इसको हम डिवाइडर कहते हैं। ये डिवाइडर है और डिवाइडर के पार्ट में आप लोगों को बता देता हूँ, इसमें किसी में भी पार्ट में आ सकता है। देखिए इसमें बहुत सारे पार्ट होते हैं, सारे पार्ट में लिख देता हूँ। देखिए ऊपर वाला होता है पैग, पेग लगा के, पेग पेग लगाया जाता है, जैसे पेग लगा। देखिए ये है स्प्रिंग, इसमें से कहीं भी एक, ये जो जहाँ पे ये तीर लगा हुआ है एक्स, ये है पिन, पिन बोलते हैं इसको, या इसे हम आलम्ब या फलक्रम, आलम्ब भी बोलते हैं और फलक्रम भी बोलते हैं। आलम्ब का इंग्लिश नाम होता है फलक्रम, फलक्रम, तो ऑप्शन में देखना पड़ेगा। इसके बाद ये जो होता है ये फाइन एडजस्टिंग स्क्रू होता है, इसे फाइन एडजस्टिंग स्क्रू कहते हैं। और ये लेग होती है, एक लेग वन एल वन और ये लेग टू एल टू होता है। और ये लेग हैं, दो लेगें होती हैं, तो ये सारे सबको आने चाहिए क्योंकि इसमें से किसी में भी एरो आ सकता है। तो अब देख लेते हैं इसमें, इसमें आलम दिया था, देखिए इसमें ये दिया गया फलक्रम, ये डी आंसर में फलक्रम दिया गया है, तो ये फलक्रम भी कह सकते हैं इसको, पिन भी कह सकते हैं इसको, आलम्ब भी कह सकते हैं। आलम्ब, फलक्रम का इंग्लिश नाम होता है आलम्ब। तो ये पीडीएफ आप लोगों के पास होगी, तो उस पीडीएफ में से पूरे नॉर्मल नॉर्मल चीज़ पढ़ लीजिए और उसकी ज़्यादा आपको कठिन में नहीं घुसना है, आपको बस नॉर्मल नॉर्मल चीज़ें पढ़ना है। और इसकी चैप्टर में बाद में लास्ट में लिख देता हूँ, आप तुरंत सुबह सुबह कौन कौन से चैप्टर के या अभी शाम को पढ़ लीजिए। मैं बता देता हूँ फिर से एक बार, एक पूरी लिस्ट बना रहा हूँ मैं क्या क्या इसमें आएगा। देखिए सबसे पहले पहला चैप्टर आपको फाइव एस, फिर पढ़ना है आपको आग, आग के कितने प्रकार मैंने अभी वीडियो में बताया। आग के बाद पढ़ना है आपको बुझाने वाले एक्सटिंग्यूशर, आपको क्या पढ़ना है एक्सटिंग्यूशर, में शॉर्ट शॉर्ट लिख रहा हूँ, ये हो गया। फिर इसके बाद ये हो गया, इसके बाद फाइव एस हो गया, फाइव एस हो गया, आग हो गया, एक्सटिंग्यूशर। इसके बाद आपको पढ़ना है फाइल, फाइल के बाद पढ़ना चीजल, चीजल के बाद पढ़ना है आपको ड्रिल, फिर मार्किंग। इन्हीं के नॉर्मल नॉर्मल क्वेश्चन पढ़ के जाना है आपको। मार्किंग, मार्किंग के बाद पढ़ना आपको रीमर, रीमर के नॉर्मल नॉर्मल क्वेश्चन पढ़िए। मैं कह रहा हूँ आप कठिन में घुस जाओगे, कठिन क्वेश्चन इसमें नहीं आएंगे, नॉर्मली क्वेश्चन आएंगे सब। फिर सिंबल के जितने भी सिंबल होते हैं, सिंबल आपको सिंबल पढ़ना है। अब मैं सिंबल इधर बना के दिखा देता हूँ। देखिए ये पहला वाला ऐसा गोल सा सिंबल होता है, इसे हम बोलते हैं आदेशात्मक, और गोल से ऐसा तिरछा डंडी बना देते हैं इसे बोलते हैं निषेधात्मक। एक ट्रायंगुलर बनाया जाता है वार्निंग, और एक बनाया जाता है लास्ट में ऐसे, इसे बोलते हैं इन्फॉर्मेशन। तो इन चार साइन में से आ सकता है। देखिए ये हमारा इन्फॉर्मेशन होता है, इन्फॉर्मेशन होता है, ये वार्निंग होता है, वार्निंग डब्ल्यू लिख दिया हमने वार्निंग। ये होता है प्रोहिबिशन, जिसे हम बोलते हैं प्रोहिबिशन मार्क, प्रोहिबिशन मार्क बोलते हैं। और इसको बोला जाता है, इसको जो ये गोला बना हुआ है, ये गोले में बनाया जाता है आदेशात्मक। अब मैं इसको आपको नेट पे जाके दिखा देता हूँ। देखिए मैं नेट पे पहुँचता हूँ, वो सिंबल आपको दिखा देता हूँ। मैं नेट पे जाके गूगल पर पहुँच गया। आप भी इसको नेट पर सर्च करके देखना जो जो चीज़ मैं बता रहा हूँ। देखिए ये हम नेट पर पहुँच गए हैं, हम इसको सर्च करेंगे सेफ्टी साइन। आप लोग भी ऐसे ही कर सकते हैं सेफ्टी साइन। जैसे मैंने ये टाइप कर दिया सेफ्टी साइन, अब इसको सर्च कर देते हैं हम, इसमें आ जाएंगे सेफ्टी साइन।
देखिए ये सेफ्टी साइन आ गए, ये सेफ्टी साइन आप लोगों को दिख रहे होंगे बिल्कुल। देखिए ये सेफ्टी साइन आ गए, देखिए मैं बड़ा करके इसको जूम करके दिखा दूँ। देखिए ये पहले नंबर पे जो बने हुए हैं ये रेड रंग के, ये वाले जो साइन बने हुए हैं, देखिए ये वाले साइन है, ये ये होते हैं प्रोहिबिशन, इसे बोलते हैं प्रोहिबिशन। इनको हमें करना नहीं करना है, ये वार्निंग है। और ये वाले हमारे होते हैं आदेशात्मक, जैसे आँखों में देखिए, आँखों में चश्मा लगा हुआ है इसमें, यानी हमें चश्मा लगाना है, हेलमेट लगाना है, कानों में लगाना है, ईयर प्लग लगाना है, मास्क लगाना है, तो ये सब दिखाया गया। देखिए ये इन्फॉर्मेशन साइन बने हुए हैं, तो ये इन्फॉर्मेशन साइन आ सकता है इसमें, ये ये वाला हॉस्पिटल वाला हरे रंग में बनाया जाता है। हॉस्पिटल हरे रंग में होता है भैया, फैक्ट्री का लाल रंग मत लगा देना। अब मैं और भी इसको दिखाता हूँ, बैक जाके देखिए इसमें बने हुए थे, इसमें नाम भी लिखे होंगे कहीं ना कहीं। देखिए इसमें ये ये मैं दिखाता हूँ, देखिए ये लिखे हुए नो स्मोकिंग। देखिए इनका हमें ये, इनका जो हम रेड अभी डिस्प्ले पर दिखा रहे हैं, ये डिस्प्ले पर जितने भी दिखा रहे हैं ये, ये ऊपर रेड वाले, इनमें ये होते, इन्हें हम बोलते हैं, हम लिख देते हैं, इन्हें बोलते हैं प्रोहिबिशन, प्रोहिबिशन। अब इसको दिखाई नहीं दे रहा होगा, इसमें प्रोहिबिशन बोलते हैं। देखिए इनको हमें नहीं करना है, उसे हम निषेध साइन भी कहते हैं, निषेध, इधर लिख देता हूँ साइड में, निषेध, निषेध, निषेध या प्रोहिबिशन, ठीक है। तो दूसरे नंबर का देखिए ट्रायंगल में है, ट्रायंगल में ये वार्निंग साइन होता है, ये वार्निंग साइन है, ट्रायंगल में बना होता है वार्निंग, ये भी आ सकता है वार्निंग साइन। इसके बाद वार्निंग, वार्निंग बोलते चेतावनी, वार्निंग को क्या बोलते हैं, चेतावनी साइन। इसके बाद ये बना हुआ है, इसे बोलते हैं मैंडेटरी, इंग्लिश में बोलते हैं मैंडेटरी, ठीक है। और मैंडेटरी को इंग्लिश में तो मैंडेटरी हो गया, हिंदी में बोलते आदेशात्मक, आदेशात्मक मतलब इसको यूज करना है हमें, ठीक है ना। हॉर्न बजाइए, साउंड, हेलमेट लगाइए, चश्मा लगाइए। तो ये चित्र ध्यान रखना कि सर्किल में क्या बनाया जाता है, किसमें क्या। ये इंफॉर्मेशन साइन बने हुए देखिए नीचे, ये ये वाले इंफॉर्मेशन साइन, फायर एग्जिट्स, यानी इसका मतलब ये है कि जब आग लगी हो तो इधर से दौड़ के निकल जाओ। फायर एग्जिट्स, फायर एग्जिट नीचे से निकलो, इधर कोई गली होगी नीचे से, लेफ्ट टर्न राइट टर्न, ये सब होता है। अब इसके बाद हम आपको और इसमें एक चीज़ और दिखाएंगे, फायर एक्सटिंग्विशर दिखाएंगे। अब आपको देखिए फायर एक्सटिंग्विशर होते हैं जो, तो आप लोग भी अगर चाहें तो अपनी इसी तरीके से जैसे मैं कर रहा हूँ, जैसे मैंने जो मैं अभी जो चैप्टर बताया था उसी तरीके से चैप्टर के हिसाब से भी आप सर्च करके मोबाइल से देख लीजिए। आप फायर एक्सटिंग्विशर देखिए, ये फायर एक्सटिंग्विशर आ गए, देखिए ये फायर एक्सटिंग्विशर होते हैं रेड रंग के। अब मैं फायर एक्सटिंग्विशर की एक लिस्ट देख लूँ, उसमें बता दूंगा आपको। देखिए ये फायर एक्सटिंग्विशर बने हुए ए बी सी डी करके, देखिए ए बी सी डी करके।
अब मैं आपको लिस्ट दिखाता हूँ। फायर एक्सटिंग्विशर मैंने क्या है, गैस लिख दी, मुझे टाइप लिखना था, टाइप फायर एक्सटिंग्विशर टाइप, अब मैंने टाइप लिख दिया। तो ये सारी चीज़ें ही आएंगी एग्जाम में। फायर एक्सटिंग्विशर के टाइप देखो ये आ गए टाइप इसमें, देखिए ये टाइप आ गए ए बी सी डी, देखिए ये लिखे हुए वाटर फोम, ये फायर एक्सटिंग्विशर के टाइप है। अब मैं लिख दूँ, देखिए ये वाटर वाला ए टाइप का होता है, इसमें ए लिख देता हूँ। ये फोम टाइप है, इसे बी टाइप का रहता है, ये ए बी सी तीनों पर आगों पर काम कर जाता है। ये carbon dioxide C O two वाला होता है जिसमें रेड रंग का ये लगा होता है। का मतलब यही पूछ लिया जाए कि रेड रंग का ये किस में लगा होता है, तो ये ये लगा होता है सी ओ टू वाले में, तो ध्यान रखना है इसको आपको। इसके कलर की पट्टियाँ भी हम आप लोगों को दिखा देते हैं, देखिए कैसे कैसे इनको दिखाया जाता है, अभी दिखाते हैं बैक करके इसको, इसको बैक करा हमने, अब हम पहुंच जाते हैं उनके कोड वर्ड पर। देखिए ये भी ये आ सकता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात हम आपको बताने वाले हैं। ये वाली चीज़ ऐसे दिखा देते हैं, देखिए ये, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। देखिए ये, ये बना हुआ है देखिए ट्रायंगल में, तो ये आ सकता है कि ये टाइप। बी बना हुआ है स्क्वायर में, सी बना हुआ है सर्किल में, डी बना हुआ है स्टार में। देखिए इस ये स्टार बना हुआ है, देखिए स्टार बना हुआ है, ऐसे स्टार बना हुआ है, तो ये डी टाइप का हो गया। और जो के बना हुआ है किचन बना हुआ है हेक्सागन में, तो इस टाइप का सिंबल भी आप लोगों से पूछा जा सकता है कि ए को ट्रायंगल में बनाया जाता है, बी को स्क्वायर में बनाया जाता है, सी को सर्किल में बनाया जाता है, डी को स्टार में बनाया जाता है और के को हेक्सागन में बनाया जाता है। तो ये चीज़ भी इसमें पूछी जा सकती है। तो मैंने अभी अभी आपको बता दिए सारे चैप्टर, तो उनमें से नॉर्मल नॉर्मल जो आपकी बुक्स में नॉर्मल सी चीज़ें हों, उन नॉर्मल चीज़ों को एक बार रिवाइज कर लीजिए। मैंने आपको बहुत सारे क्वेश्चन डाल दिए, तो सारे वीडियो देख लो हमारे चैनल के। और कोई दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट करें, व्हाट्सएप पर भी कमेंट कर सकते हैं, तो मैं आपके क्वेश्चन का जवाब दे दूंगा। और वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें, और पेपर हो तो हमें ज़रूर व्हाट्सएप करके बताएं उसमें क्या-क्या आया था।